हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल हैंड नीटिंग विदा निता में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज यह मैंने दो कलर से एक छे साथ नंबर की सोक्स बनाई है यह भी हमारी ओडर पर ही है मैं सभी स्वेटर ओडर पर ही बनाती हूं जो जिस नाप का कोई स्वेटर बनाता है उसी नाप से बूल दे के बनाए तो मैं खाली पैसे पैसो से अपना बना देती हूं और कोई ओडर पर दे तो मैं बूल लाकर भी कलर बता दे उसी हिसाब से बनाती हूं तो ये मेरी छे साथ नंबर की सोक्स है इसको हमने दस नंबर की सलाई से बनाया है ये देखिए ये अंगुठा और ये हमारा उंगलियां फिंगर हैं हमारी ये आदी हमारी ये बंद हो जाएगी आदा हमारा सिरफ ये पहलने का हिस्सा खुला रहीगा टू कलर से ये दो कलर की मेरे पास एक तो ये सिंपल लून है ये थ्री पलाई की बूल है पिंक वाली जो मैंने इसमें डला है वो थ्री पलाई की है इसको हमने कैसे बनाया है इसके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगी मेरे बताने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो अब मैं ये बताने जा रही हूँ इसमें मैंने 60 फंदे डाले हैं 60 फंदों से अब ये हम जब पहनते हैं यह उची उची हमारी जो टकने होती है हमारे नी उस तक हम यह ढख जाती है अगर हम इसको सिधा बनाए तो वह हमारी नीची नी रह चीए यह हमारी इतना उचा उचा किया तो इससे हमारी उची उची बन जाती है और सर्दी से हमारे बचा उता रहता है शुरू हम पंदे डा दस नमबर की सलाई इसमें यूज करेंगे पंदे डालेंगे सिंगल दाग़े से यह देखी मेरा सिंगल दाग़ा है सिंगल दाग़े से हमने इसमें डाले हुए हैं एक नॉट लगा देंगे यहां पर ऐसे एक पहले था एक अप हो गया दो यह देखो ऐसे करके इसमें सिंगल दाग़े को तीन चार पांच छे साथ आठ इस तरह हम साथ फंदे डालेंगे यह मैंने दस फंदे डाली बाकी मैं भी हो डालती हुए साथ फंदे डालते cooking हम फिर यह देखिए चार सलाई और पहले सिंपल ब्लैक कलर से सीध्य उल्टि बनाएंगे दो सलाई बनाने के बाद यहां साइड में दो सलाई बनाने के बाद साइड में पाँच फंदे इधर से और पाँच फंदे हमारे इधर से दस फंदे यानि कि पाँच इधर से पाँच इधर से हम उल्टे उल्टे बनाएंगे दो सलाई बनाने के बाद या अगर शुरू से भी बनाए तो भी कोई बात नहीं लेकि मैंन या दो सलाई के बाद बनाया है पांच सलाई हैं पांच फंदे इदर से उल्टे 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 वो उल्टी सलाई में भी उल्टे बनेंगे सिद्धी सलाई में भी उल्टे बनेंगे चार सलाईयां डालने के बाद ये दो दो फंदो का दो फंदे पहले पिंक कलर से दो ब्लैक से दो पिंक से उल्टी सलाई में आते हैं तो पिंक वाले ब्लैक कर लेते हैं ब्लैक वाले दो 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 फंदो का है आठ सलाईयों का हमने सीधी उल्टी बनाई हैं ब्लैक कलर से ये फंदे हमारी जो शुरू के फंदे हैं पांच फंदे ये लास्ट तक हमारे उल्टे उल्टे चलेंगे आठ सलाईयों के बाद दो सलाईया मैंने ये फिर बनाई हैं फिर यहाँ पर हमने आठ सलाईया इसी तरह बनाती हुए चले गए हैं यह एक संगल जो आप दूसरी यह मैं बना रही हूँ आठ सलाईया बनाने के बाद जब यह चार लाईने हमारी यहाँ पिंक कलर से हो गई हैं एक दो तीन चार यहाँ पर हमने दो साइड में इस पिंक कलर से लगाते ही यहाँ पर दो पांच फंदे इधर से और पांच फंदे हमने इधर से यह देखिए हमारी घटाई भी हमें पत ऑज़े यहां तक 4 लैने बननाई पड़ी हैं इसके बाद फिर हमने यहां तक 5 फंद ही दर से गट आई हैं यह देखिए हमारी गटाई यहां तक पता चल रही है दशपंदे गट गें ऊपर अब यहां से लेकर जब यहां तक अंग उठे तक हमने बनाया है तो यहाँ पर हमने 50 फंदों से बनाया है 60 फंदों में से जब 10 फंदे गट गे तो हमने यह 60 फंदों 50 फंदों से अपने जितनी हमारी लंबाई है तो इसकी लंबाई मैं देख पताती हूँ अभी हमने यह अंग उठे तक हमारी इसकी लंबाई कितनी बनती है देख को यहां तक मैं कर लेते हैं फिर मैं यह अंगुठा और इसका पंजा बताएंगे कैसे बनाया वैसे तो मैं इसकी कई जुराबे बना चुकी हूं तो आपको देखें आप तो मेरी पीछी वेडियो में भी पता चल जाएगा नेकिन मैं अब बना रही हूं नहीं कलर से तो इसक यह शेप हमारी यहां से आ रही है पांच फंदे गटे यह हैं यहां से लेकर यहां तक आट ने पांच बारी में इसके बाद हमने desemple बनाना शुरू किया 50 फंदों से तो यह मैं बेले इसकी गटाई करते करते हैं फिर मैं यहां तक बना लेती हूं उसके बाद आंगुठा तो बनाएगे अब यह मैंने एक दो तीन लईने आठ हरसलाईयों के यह तीन चोथी जब यह पिंक कलर हमने जब लगाया 8 साल के बाद 8 सलाईयों के बाद तब यहां से हमने दो का एक हरसलाई में 5 बार तो अब यह देखिये मैंने तीन ब्लाईने बना ली हैं तीन नहीं नहीं यह हमारी बन गी है पिंक क्लर से अब यहां पर जब हम चोथी डाल रहे हैं तो इसी की यह हमारा पीछे से तक भी आप पैर भी आ जाता है तो हम यहां पर इसकी घटाई शुरू करेंगे पांच फंदे दो तीन च्यार पांच फंदे बनाने के बाद यहां पर अब हम फंदे को इस तरह मोड़ कर दो का एक कर देंगे और अब हम यहां पर अपना पिंक कलर दो फंदे पिंक कलर से दो फंदे ब्लैक कलर से दो पिंक से इस तरह पूरी सलाई बनाते हुए जब हम यह पांच फंदे उल्टे जो हैं उससे पहले के यह दो फंदे हैं इन्हें हम दो का एक करेंगे इस तरह पांच बार हर राइट साइड में पांच बार पांच फंदे हम इधर से गटाएंगे पांच फंदे हम इधर से गटाएंगे इस तरह हमारे साट फंदों से पचास फंदे रह जाएंगे पचास फंदों से फिर हम यह देखिए हमारी चोथी एक दो तीन चार यह बना यहां से शुरू कर रहे हैं तो यहां तक बनाते बनाते जब यह पांच भी पिंक आएगी तब तक ही हमारी गटाई पूरी हो जाएगी इस पिंक तक नहीं को नहीं बनाएंगे उसे पहले यह चार आठ सलाईया बनाएंगे और दो सलाईया यह दस सलाईयों में हमारे पांच फंदे इदर से पांच इदर से घट जाएंगे फिर हम ये पिंक डाल कर आठ सलाई ये बलाएंगे फिर ये पिंक और फिर ये आठ सलाईया बना कर फिर हम ये एड़ी पंजे अपने बनाएंगे तो ये इतना मैं बना लेती हूँ गटाई करनी मैंने अब आपको बता दी है त ये मेरी साथ नंबर की है तो उसके हिसाब से मैं इतना बना रही हूँ अगर हमारी सोड़ी छोटी हो पांच नंबर हो तो हमें पिंक कलर की पांच लाइने ही भोत रहेंगी और उससे भी छोटा है या उससे भी थोड़ा अगर बड़ा है तो उस हिसाब से हम अपने नमकर रोग का पैरप के जुराबे बनाते हैं तो 6 इंच इस तरह हम लंबाई को रखते हैं तो ये हम पूरी कर लेते हैं अब ये last में भी मैं बापको एक बार दिखा देती हूँ ये अब रहेगे हमारे पास दो चाओ पांच पंदे तो ये हैं एक पंदा पिंक कलर से और लास्ट का पंदा फिर ये ये भी पिंक कलर से दो का एक पांच पंदे बचे गये हैं ये हमारे उल्टे हो जाएंगे अब बाकी जैसे हमारा है इसी तरह पांच बार लगाता राइट साइड में बटाए जाएंगे हमें लास्ट का ये फंदा और शुरू का ये फंदा सिधा रखना होगा नहीं तो हमारी ये लाइन सी नहीं बनेगी और बाकी बेच चार पंदे हम उल्टे उल्टे बनाएंगे ये अब हमने जितने लंबाई हमने रखनी थी अंगुठे तक इसको बना लिया है अब हम यहाँ पर अंगुठा और अपना पंजा बनाएंगे इस सोक्स में मैंने पहले बनाया है अंगुठा ये हमारा अंगुठा पहले बना है अब इसमें अगर इस साइड में बनाया तो इसमें इस साइड में बनेगा अब इदर यहाँ पर इसमें आ रहा है तो इन्हाँ ऐसे बनाएंगे यानि कि सोच सीदा करते हैं तो शुरू में हमने यहां पर इसमें अंगोठा बनाया था इसमें अब हम यहां शुरू में पंजा बनाएंगे क्योंकि यह ओपोजिट पैर की हमेशा उल्टी उत्ती जुरा पे तो इस तरह पहले पंजा बनाएंगे और बाद में इधर अंगुठा बनाएंगे पंजे के लिए रखेंगे हमने रखे थे हाँ पर अंगुठे के लिए 18 फंदे 18 फंदों को हम यहां से हटा देंगे रख देंगे बाकी हमारे पास बचते हैं पचास फंदों में से 32 फंदे, 32 फंदों को अब हम हाफ हाफ करेंगे, आधा आधा करेंगे, यानि कि मैंने कर लिए 3, 3, 6, 3, 9, 3, 4, 12, 15 फंदे, 15 फंदे करने के बाद दागे को आगे करेंगे, 3 का यहाँ पर हम एक करेंगे, यह देखिए हमने शेप बनाने के लिए, यहाँ तो उसका हमने तीन का एक, तीन का एक बीज में करेंगे, तीन का एक कर लिया, उल्टा, दागा उल्टा कर लेंगे, अब दागे को पिछे करेंगे, वही पंद्रा फंदे हम यहाँ पर फिर बना लेंगे, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आर्ट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंद्रा, अब अठारा फंदे हमारे यह, यह बच गए, यह हम अंगुठा बनाएंगे, फंद्रागे को हम यहीं से ही टर्न कर लेंगे, इनको ऐसे ही सिंपल बना लेंगे, फिर हम जब राइट साइड में आएंगे, तो अब के हमने पंद्रा फंदे बनाये थे, अब हम चोदा फंदे बनाएंगे, और बीच में तीन फंदों का जहां पर जो किया था, उसी फंदे के उपर, उसी के उपर चोदा फंदे बनाने के बाद, तीन फंदों का फिर एक कर नेक्स्ट अगली तीसरी बार सिद्धी सलाई आएगी तो हम 13 फंदे बनाएंगे फिर हम 12 बनाएंगे 11 बनाएंगे उससे हर बार करते करते 32 फंदों में से हम गटाते गटाते यहां पर 18 फंदे जब बच जाएंगे तब मैं आगे आपको बताओंगी इतने हम इनको बना लेत हैं तीन का एक तीन का एक उसी फंदे के ऊपर जहां अब जैसे यह तीन का फंदा है तो एक फंदा इधर का लेंगे एक फंदा इस साइड से लेंगे तीन का एक करते करते तो अब इसको मैं बना लेती हूँ अब ये देखिए गटाते गटाते हमारे पास रहें अठारा फंदे ये अमारे पास अठारा फंदे रहें इतनी हमारी लंबाई हो गई है अब हम इसमें से अध्य फंदे 9 फंदे 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 फंदे बना लेंगे 9 फंदे 3, 3, 4, 3, 9 फंदे हमारे यहां पर बचगे अम इसको बीच में से फोल्ड कर देंगे अध्य फंदे हमारे इधर आगे अध्य फंदे हमारे इधर होगे अब इन्हें हम दो तीसरी से लाई लेकर और इधर से इसको बंद करेंगे यह दो का एक, दिला डिला, दो का एक, दो फंदे होगे, एक को फंदे को इसके, एक फंदे को इसके उपर से उतारेंगे, यहाँ पर फिर हम दो का एक करेंगे, इस फंदे को इसके उपर से उतारेंगे, यहाँ पर दो का एक करेंगे, इसके उपर से उतारेंगे, दो का एक करेंगे, इस तरह सारे फंदों को बंद कर देंगे, डिला डिला, टैट नी करना है, नहीं तो हमारी ये उंगलिया विचने लग जाएंगी, और हमारा ये इस तरह पंजा बन कर तयार हो गया, अब रहे गया हमारा अंगुठा, बंद कर दिया, ये हमने बंद कर दिया, अब ये ये देखिए हमारा ये पंजा इस साइड में बन कर तयार हो गया, यहां से अब हम इसके बीच में से दागे को लेकर और इस दागे से सिलाई करेंगे, तो थोड़ा सा हम इसको लंबा तोड़ लेंगे, कट कर दिया, कट करन के बाद अब यह पंजा हमने यहीं छोड़ देना है ठीक हो गया आप बनाएंगे हम यहां पर अपना अंगुठा अंगुठे के यह 18 फंदे हैं 18 फंदों में 8 सलाईयां हम बना लेते हैं इसको सिधा उल्टा बना लेती हुए यह हो गई अब हमारी 8 सलाईयां मैंने बना ली ह 8 सलाईयां बनाने के बाद अब हम 8 सलाई 5 फंदा ऐसे ही बना लेंगे दूसरा फंदा दो का एक करेंगे फिर दो का एक करेंगे फिर दो का एक करेंगे फिर दो का एक करेंगे हर फंदे को दो का एक दो का एक करते चले जाएंगे हम दो का एक या भी दो का एक करेंगे दो का एक करेंगे सारे फंदों को दो का एक करते लास्ट में हमारे पास एक बंदा बचे गया उसको हम मैंसे बना लेंगे और ये लास्ट का उल्टी सलाई सारी उल्टी उल्टी बना लेते हैं, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस फंदे बचेगे, दस फंदों को अठारा से दस बचेगे, अब यहां पर भी हमें सभी फंदों को दो का एक करेंगे, दो का एक, दो का एक, दो का एक, और लास्ट में भी दो का एक, अब रहेगे हमारे पास पांच फंदे, दस थे पांच रहेगे, पांचों फंदों को उल्टी सलाई बना लेंगे, अब आजाते हैं राइट साइड, राइट साइड पांच फंदे हैं, चार फंदों को इसके उपर से, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे ते एक फंदा बचेगे, चार फंदों को उनके उपर से उतार लिया, दागे को इसके अंदर से निकाल लेते हैं, और यहां से कट कर और आप इसकी हम सिलाई करते हैं यह हमने इसके नौट लग गी हमारे अब इसी दाग्गे से हम इसको सीलेंगे अंगुठे को अंदर की तरफ फोल्ड करके ऐसे हमारी यह जहां तक अंगुठा है इसको ऐसे सीलेंगे ऐसे ही फिर इदर से सील के पिर आएंगे हम पंजे की तर इसको हम जितना हमारी इच्छा हो, वहा तक छोड़ लेंगे और यहां तक हम ने गटाई कीए, जहां से जहां से मैं गटाई शुरूई कीए, एक दो, तीन, चार, यहां से शुरूई कीए, तो पिंक शेड तक, यहां तक मैं इसको इस से सिल दूँगी, ये हिस्सा मेरा खुला रहेगा पैर में पहनने के लिए बैक साइड का ये जो बैक साइड का है इसको भी हम ऐसे सील देंगे तो ये मैं सील कर आपको रेडी करके दिखाते हैं पंजे को पहले अंगठे को सील लेंगे फिर हम इस साइड से पंजे को सील लेंगे दौनों को सीलने के बाद फिर हम ये जो हमारी ये किनारी हैं इन दौनों को अपस में जहां तक हमने गटाने शुरू किये हैं जहां से वहां तक इसको बंद करते हैं अब यह देखिए हमने सील कर त्यार कर दी है हमारी सोक्स बनकर तैयार हो गई है यह इधर से बैक साइट रंच से इधर यह बैक साइट मेरे बताने का तरीका मेरे कलर रंग पैटर कुछ भी आपको पसंद आता हो तो मेरे चैनल को प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों में शेयर करें मेरे चैनल को स्पोर्ट करें मेरे नेक्स्ट वीडियो तक बबाई झाल झाल